किसान साथियों, मैंने अपने अमरूद के बाग में लगभग 10 वैरायटी के पौधे लगाए हुए हैं। आज सुबह जब मैं घूम रहा था, वैसे तो सर्दी की फसल ख़त्म हो चुकी है, पर मैं आज आपको तीन वैरायटी दिखाऊंगा। ये जो सबसे पहले वैरायटी है मेरे हाथ में, ये श्वेता है और हम देखते हैं कि इसका श्वेता का वज़न कितना होता है और कैसी लगती है। ये देखिए, ये कांटा है और मैं इसको रख देता हूँ इसके ऊपर। ये 270 ग्राम का अमरूद है एक। ये है दूसरा अमरूद, अब मैं इसको रखता हूँ, ये भी श्वेता है, आप देखिए, ये है 222 ग्राम का। तो लगभग 200 से 250 ग्राम का अमरूद होता है। बहुत ही मीठा अमरूद है, अंदर से सफ़ेद है और इसमें फल बहुत अधिक मात्रा में आता है। ये सी I S H Lucknow की प्रजाति है जो उन्होंने डेवलप की है। अब आइए मैं दिखाता हूँ एक दूसरा अमरूद, ये ललित है। आप देखिए, थोड़ा सा ये सुबह तोतों ने भी खा लिया, थोड़ा सा मैं लाया हूँ दो अमरूद। तो अब देखते हैं इसका वज़न कितना है। जैसे जैसे सर्दी बढ़ती जाएगी इसका यहाँ पर लालपन आता जाएगा और हम देखते हैं इसका वज़न कितना है। देखिए, ये 263 ग्राम का है और ये है एक छोटा अमरूद ललित का ही, ये है 185 ग्राम का अमरूद। ये तो हुई इनकी बात। जहाँ तक श्वेता की बात है, अगर इसे सही समय पर तोड़ लो तो ये पाँच से छः दिन, सात दिन तक भी आपका ख़राब नहीं होता। अगर आपको तोड़ने का सही तरीका पता है और सही समय पता है तो तोड़कर आप इसे आराम से मंडी में भेज सकते हैं और उसके बाद भी ये कम से कम पाँच से छः दिन तक ख़राब नहीं होता। अभी भी मैं इसको रख दूंगा, ये परसों तक कुछ भी ख़राब नहीं होगा, जबकि ये काफ़ी घुला हुआ अमरूद है। ये बर्फ़ खान है, इसकी लाइफ श्वेता से थोड़ी कम होती है, लेकिन आपको तोड़ने का समय आना चाहिए। इसकी जो सेल्फ लाइफ है वो चार से पाँच दिन होती है। ये जो ललित अमरूद है ये अंदर से लाल होता है, आप ये देखिए, ये जो खा लिया यहाँ से लाल होता है और जैसे जैसे सर्दी बढ़ती जाएगी ये बाहर से भी लाल होगा, मैंने पहले भी दिखाया था। और इन तीनों में सबसे मीठा अमरूद है ये। किसान साथियों, अब हम इसको देखते हैं कि अंदर से कैसे दिखाई देते हैं। सबसे पहले हम ये श्वेता का स्वाद लेते हैं कि कैसा है। ये मैं आपके सामने इसको काट रहा हूँ, ये देखिए अभी भी सख्त है, तो इसका द्योतक है कि ये अभी तीन से चार दिन ख़राब नहीं होने वाला। ये देखिए अंदर से बीज बहुत कम है और गूदा बहुत अधिक है इसमें। कितना खूबसूरत अमरूद है। किसान साथियों, जो गांव में लोग हैं, जब ये बिक्री के लिए जाता है तो लोग 200 से 250 ग्राम का अमरूद सबसे अधिक पसंद करते हैं, क्योंकि एक किलो में कम से कम पाँच अमरूद वो चाहते हैं कि पाँच अमरूद तो हमें मिले।
और मेरे यहाँ बाग से इस बार जो हुआ सेल हुई है, वो जो फेरी वाले हैं वो आते हैं और चालीस रुपये किलो तक का उन्होंने अमरूद लिया है मेरे से। जो औसत पड़ा है वो मुझे चालीस रुपये पड़ा है। अब हम इसको खाकर देखते हैं। आप भी एक बार बाग पर आएँ और आप इसको खाकर अवश्य देखें। आहा, इतना मीठा अमरूद है और इस समय खाने के लिए अति उत्तम है। उत्तर भारत में इस समय अमरूद का भाव सेब से अधिक है। अब चलिए हम बात करते हैं ललित की। देखिए मैं आपके सामने काट रहा हूँ इसको। अभी ये सख्त था क्योंकि तोते ने खाना शुरू कर दिया था। ये देखिए अंदर से लाल है। अगर थोड़ा और समय बीतता इसका तो ये और भी लाल हो जाता। और मैं इसका भी स्वाद आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, हाँ हाँ, अति उत्तम स्वाद है। अब हम बात करते हैं तीसरे, ये है हमारा बर्फ़ खान। चलिए बर्फ़ खान को भी देखते हैं। अंदर से थोड़ा घुला हुआ है और ये लगभग श्वेता की तरह इसमें बीज हैं और गूदा बहुत ज़्यादा है और ये भी बहुत मीठा अमरूद है, ये देखिए। लेकिन इसकी प्रोडक्शन श्वेता से कम है। इसका स्वाद अलग है, श्वेता के मुकाबले थोड़ा कम मीठा है। किसान साथियों, अगर आपको इन तीनों वैरायटी में से भी, हमारे पास केवल दो वैरायटी के पौधे हैं, ललित और श्वेता। उसके अलावा एल फोर्टी नाइन है, धवल है। धवल बहुत अच्छा अमरूद है, मैं आपको एक दिन उसे भी दिखाऊंगा, जो कि मैं अक्सर अपनी पोस्ट पर डालता रहता हूँ। ताइवान पिंक ग्राफ्टेड है, ये भी बहुत अच्छा अमरूद है, बहुत मीठा होता है। इस प्रकार मेरे पास कम से कम ये आठ से दस वैरायटी के हैं। थाई पिंक है, लेकिन मुझे जो सबसे अच्छे अमरूद लगे हैं, लखनऊ उनचास है, आपका इलाहाबादी सफ़ेदा है, श्वेता है, ललित है, धवल है, ये अमरूद मुझे सबसे अच्छे लगे हैं। अगर आप अच्छी गुणवत्ता के पौधे चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है double nine one zero double three six one three eight और थ्री नाइन, यानी कि double nine one zero double three six one three eight और double nine one zero double three six one three nine. इन दोनों में से किसी भी नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं।
मैंने आपको बाग से दिखाई ये पौधे उन्हीं पौधों से बने हैं जिनकी नर्सरी मेरे पास उपलब्ध होती है, इसलिए आप निश्चिंत रहिए कि गुणवत्ता की बिल्कुल गारंटी होगी। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।